आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि Fan Regulator कौन सा खरीदें जिससे बिजली का बिल थोड़ा कम हो जाए। तो मैं आपको सबसे पहले ये बता देना चाहती हूँ कि Fan Regulator दो टाइप का बाज़ार में मिलता है। एक है Electrical fan regulator और दूसरा है electronic fan regulator. Electrical fan regulator जो देखने में इस टाइप का होता है, इसमें एक से पाँच तक का स्पीड कंट्रोल होता है, यानी कि इसमें पाँच स्टेप होता है। बाज़ार में आजकल Electrical fan regulator बहुत ही कम बिकता है। कुछ सालों बाद देखिएगा Electrical Fan Regulator बाज़ार में बिकना भी बंद हो जाएगा, क्योंकि Electrical Fan Regulator अधिक जगह घेरता है। और जब इस Fan Regulator से पंखे की स्पीड को कम भी कर देते हैं, यानी कि Fan Regulator को चार नंबर, तीन नंबर, दो नंबर या एक नंबर पर भी कर देते हैं तो भी बिजली का बिल थोड़ा सा भी कम नहीं होता है। ठीक इसके विपरीत अगर आप electronic Fan Regulator लगाते हैं तो ये जगह भी कम घेरता है और इस Fan Regulator से पंखे की स्पीड को कम करके पंखे को चलाते हैं तो बिजली का बिल भी थोड़ा कम आता है। अब मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि electronic Fan Regulator भी दो प्रकार के होते हैं, एक होता है स्टेप वाला और दूसरा होता है वॉल्यूम वाला। स्टेप वाला Fan Regulator भी कई टाइप के होते हैं, जैसे four step, five step, seven step. इस टाइप का आपको स्टेप वाला Fan Regulator बाज़ार में देखने को मिल जाएगा। अब तो ये क्लियर हो जाता है कि अगर आप फोर स्टेप वाला Fan Regulator ख़रीदते हैं तो आप अपने पंखे को फोर स्टेप तक का ही स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं। इसी तरह से आप जितने भी स्टेप वाला Fan Regulator खरीदेंगे, आप उतने ही स्टेप तक पंखे के स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन अगर आप वॉल्यूम वाला Fan Regulator खरीदते हैं तो आप अपनी मर्जी के अनुसार स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं, यानी कि आपको जितना fan का स्पीड कम करना हो आप उतना कम कर सकते हैं। अब आपकी मर्जी, आप जो भी Fan Regulator ख़रीदना चाहते हैं ख़रीद सकते हैं। मेरा काम था आपको बताना, तो मैंने आपको बता दिया। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।